नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका gharelu upay Saral tarikey में। आशा करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपके पैरों में, हाथों में और सीने में बहुत बार क्या होता है कि जलन होना शुरू हो जाता है। और प्रेगनेंसी के बाद जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं और उसके बाद में तो कुछ ज़्यादा ही ये जलन बढ़ जाता है। जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी हो गई होगी उनको इसका बहुत अच्छी तरह से अनुभव होगा। और खाने के बाद भी बहुत सारे लोगों को सीने में जलन की शिकायत होती है। और अगर खाना आपका नहीं पचता है, मतलब डाइजेस्ट नहीं होता है आपका खाना, इन डाइजेशन की वजह से भी कभी-कभी आपको सीने में जलन होने लगती है। लेकिन महिलाओं में ख़ास तौर से देखा जाता है दोस्तों कि पैरों के तलवे में और हाथों की हथेलियों में बहुत ज़्यादा जलन होता है। ये चीज़ महिलाओं में बहुत ज़्यादा देखी जाती है। हंड्रेड में से आप समझ लीजिए कि अट्ठानवे परसेंट जो महिलाएं हैं, अट्ठानवे महिलाएं हैं, उनमें है ये समस्या देखने को मिलती है। तो उन्हीं महिलाओं के लिए और ऐसे लोगों के लिए जिनको जलन की समस्या होती है, उनके लिए मैं आज एक उपाय बताने वाली हूँ। इस उपाय से उनकी जो जलन है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। वो जलन या तो उनके तलवे में हो रही हो या हथेलियों में हो रही हो या फिर सीने में हो रही हो, कहीं भी जलन हो रही है, इस उपाय को करेंगे तो उनका जलन जो है हंड्रेड परसेंट ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, उसके लिए क्या करना है आपको, देखिए आपके सामने एक बहुत ही अच्छी चीज़ दिखाई दे रही होगी और आप सभी को पता चल ही गया होगा कि ये क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि ये है दोस्तों, देखिए धनिया। जी हाँ दोस्तों, इंग्लिश में कोरिएंडर और हिंदी में इसको कहते हैं धनिया। तो ये धनिया के सीड हैं दोस्तों। ये धनिया के सीड आपके जलन को ख़त्म करने वाले हैं। इस धनिया का इस्तेमाल आपको कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगी। सूखा धनिया हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर, कैल्शियम और एंटीऑक्सीडेंट जैसे गुण मौजूद होते हैं। धनिया की जो तासीर है दोस्तों वो ठंडी होती है, इसलिए इसके सेवन से पेट के इन्फेक्शन, एसिडिटी और शरीर की जलन, ये सारी जो समस्या है वो ख़त्म हो जाती है। इसलिए ये धनिया जो है बहुत काम की चीज़ है। देखिए दोस्तों, धनिया का इस्तेमाल कई सारी चीज़ों के लिए हम कर सकते हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल अलग-अलग तरीके से होता है, अलग-अलग समस्याओं का निदान करने के लिए। तो जैसे मैं बताऊंगी उस समस-, जो समस्या मैंने बताई है जलन की, जलन की समस्या को निदान करने के लिए जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ, आप उसी तरीके से पीजिएगा, तभी आपकी जलन जो है वो ख़त्म होगी।
तो इसीलिए ऐसा नहीं है कि मैं तरीका आपको कुछ और बताऊं और आप किसी और तरीके से इसको तैयार करके पिएं और फिर बाद में कहें कि मैम ने बताया था और मेरा ठीक नहीं हुआ। इसलिए जैसे तरीके से मैं बताऊंगी उसी तरीके से आपको पीना है अगर आपको अपनी जलन को ठीक करना है तो। तो दोस्तों मैं आपको बता रही हूँ कि इस धनिए को क्या करना है कि आपको एक ग्लास पानी में दो चम्मच, दो चम्मच देखिए एक चम्मच ये हो गया और एक चम्मच और एक चम्मच ये डाला और एक चम्मच ये और डाला, दो चम्मच हो गया। दो चम्मच हमें पानी में डालना, नॉर्मल पानी। आप घड़े में रखते हो, आप आर ओ में रखते हो, किसी बाल्टी में रखते हो, जो भी आप पानी पीते हैं, फ्रिज का पानी नहीं लेना है, बस नॉर्मल पानी आपको लेना है। नॉर्मल पानी के अंदर आपको इस धनिया के सीड को यानी धनिया के बीज को डाल देना है। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, देखिए मैंने भी डाल के रखा हुआ है और ये देखिए दोस्तों, जब आप धनिया को इस तरह रात में भिगो करके रख देंगे तो रात भर भीगने के बाद सुबह आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। आप देख सकते हैं कि पहले धनिया का रूप कैसा था और अभी भीगने के बाद ये रूप कैसा हो गया है। तो अब क्या करना है दोस्तों कि इस धनिया को हमें छान के अलग कर लेना है और अलग करने के बाद में जो पानी इसका बचा रहेगा उस पानी को हमें पीना है। आप उस पानी को सुबह में पी सकते हैं।
दोस्तों, धनिया का पानी पीने के लिए कुछ लोगों को सावधानी भी बरतनी पड़ेगी, जैसे कि जिन लोगों को किसी एलर्जी की प्रॉब्लम है, किसी तरह की भी एलर्जी है, या फिर उनको बी पी की समस्या है, बी पी कम होने की समस्या है, यानी उनका बी पी कम हो जाता है, तो ऐसे लोग बहुत ध्यान से धनिए का पानी का सेवन करें। दोस्तों, बाकी जो एकदम सामान्य लोग हैं और जिनको सिर्फ जलन होती है अपने हथेली और पैरों में या सीने में, वो लोग सुबह में इसका खाली पेट सेवन कर सकते हैं।
जब जलन ठीक हो जाए तो सिर्फ हफ्ते में एक बार इसका इस्तेमाल करें। तो दोस्तों ये जो छाना हुआ हमारा पानी है ये हमें लेना है और ये जो धनिया आपकी भीगी हुई है इसका इस्तेमाल आप अपने सब्जियों में कर सकते हैं, या तो फिर आप इससे धनिया भी उगा सकते हैं अपने गमले में डाल करके। तो इस तरह से ये आपका जो धनिया भीगा हुआ है ये ख़राब नहीं होगा, वेस्टेज नहीं होगा, इसका इस्तेमाल आप दूसरे तरीके से कर सकते हैं। तो हमें इसका सिर्फ पानी पीना है दोस्तों, सुबह में छान करके इसका हमें पानी पीना है। आशा करती हूँ दोस्तों आज की जो वीडियो है ये आपकी सभी समस्याओं को दूर करेगी। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगली बार फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।